राहूल गांधी से तीन दिन में अब तक 29 घंटे तक पूछताच की गई है E.D. ने आज तो राहूल गांधी को ने मुलाया लेकिन कल यानि शुक्रवार को राहूल गांधी को फिर से E.D. दफ्तर में हाजरी लगाने होगी और पूछताच का सामना भी करना होगा बुद्वार यानिकी investigation के तीसरे दिन राहूल गांधी से 8 घंटे तक पूछताच की गई और राहूल गांधी ने कुछ सवालों के जवाब दिये और कुछ के जवाब को टाल गए राहूल से E.D. की पूछताच पर कॉंग्रिस ने ता गर्म है आज कॉंग्रिस ने कई राजों में धर्णा प्रदर्शन का एलान किया और कई जगे राजभुवन के बाहर धर्णा दिया पिछले तीन दिनों में राहूल गांधी से 29 घंटे से भी ज़ादा देर की पूछताच हो चुकी है लेकिन राहूल गांधी की जुबां से E.D. के सवालों के संतोज जनक जवाब नहीं मिल रहे हैं राहूल गांधी आरोपी की तरह नहीं बलकि पार्टी के सरवोच नेता की तरह इनिवस्टिगेशन में शामिल हो रहे हैं इसलिए पूछताच का सिलसिला खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा पहले दिन यानि 13 जून को 10 घंटे की पूछताच हुई दूसरे दिन 11 और तीसरे दिन यानि कल 8 घंटे की पूछताच हुई आज E.D. ने रहुल को तलब नहीं किया है लेकिन कल यानि शुकरवार को रहुल गांधी को फिर से E.D. के सामने हाजिरी लगानी होगी रहुल को नैशनल हेराड में मनी लॉंडरिंग के आरोपो पर E.D. के सामने अपनी सफाई पेश करनी होगी राहुल अंदर थे और बाहर उनके समर्थवक तांडव कर रहे थी कॉंग्रेस कारे करताओं ने E.D. आफिस के बाहर आगजनी की तायरों में आग लगा दी कॉंग्रेस ने था पुलिस वालों से भेड़ गए कॉंग्रेस के आफिस के बाहर भी बहुत हंगामा हुआ ऐसा ही हंगामा आज भी होने वाला है महराष्ट से लेकर बैंगलूरू तक आज कॉंग्रेस विरोध जताने वाली है महराष्ट राजभवन के बाहर कॉंग्रेस के नेता धर्ना देंगे इसमें महाराष्ट कॉंग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले के अलावा कॉंग्रेस के सभी बड़े नेता हिस्सा लेंगे मेंगलूरू में कॉंग्रेस नेता राज भवन तक मार्च करेंगे और विरोध जाहिर करेंगे नेशनल हेराल्ड के मनी लॉंडरिंग केस में राहूल गांधी पर E.D. का शिकन जाक कस रहा है तीन दिन में 29 घंटे से जादा की पूछताच हो चुकी है लेकिन अब भी E.D. को क्लू नहीं मिला है E.D. राहूल गांधी को आसानी से छोड़ने के मूड में नजर रही आती राहूल गांधी से सवाल जबाब के सिलसिला जारी है शुक्रवार को राहूल गांधी को फिर E.D. ने बुलाया है राहूल गांधी को कल फिर E.D. आफिस जाना होगा और दिन भर बैट कर ED के अफसरों को जवाब देना होगा राहूल गांधी से ED लीगल तरीके से पूछताच कर रही है लेकिन ये बात कॉंग्रेस नेताओं को हजम नहीं हो रही लगातार तीन दिनों से विरोध प्रदर्शन जारी है कॉंग्रेस नेता उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं कल ED ऑफिस के बाहर कॉंग्रेस कारेकरताओं ने टायरों में आग लगा दी बीच सडक पर लगी आग की वज़ा से ट्रेफिक में रुकावट भी हुई यहां पर मौझूद है वह यहां पर धरने पर बैट गए है तो टायर जो है वह यहां पर जलाए गए है प्रोटेस्ट यह लोग कर रहे हैं राहूल गांदी से लगाता तीसे दिन पूश्टाच हो रही है उसके विरोध में जो कॉंग्रेस के कारेकरता है वह यहां पर कॉंग्रेस मुख्याले 24 अकपर रोट पर जम कर हंगामा हुआ यहां धारा 144 लगाई गई है ऐसे में जब बड़ी तादाद में कॉंग्रेस कारेकरता यहां जमा हुए तो उनकी पुलिस से जड़ाप हो गई अब राउल से पूछताज के विरोध में कॉंग्रेस का पताश्चन चंडीगर में हो रहा है कॉंग्रेस के कारेकरता पुलिस से यहां भिरते हुए नज़रा है राजभवन के घहराव की कोशिश में थे यह कॉंग्रेस के कारेकरता दो तफ्वीरें आपके सामने रख रही है एक तरफ जहां चंडेगर में राजबबन के घिराफ के तफ्वीरें वहीं दूसरी तरफ हैदराबाद की भी तफ्वीरें आप देखिए जहां पर फड़क पर आगज़नी की जा रही है